जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं दो तीन दवाओं के कंपोजिशन में आने वाली एक बहुत ही पॉपुलर टेबलेट के बारे में, जो कि सिर्फ और सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे लेने की सलाह दी जाती है। यह जो ड्रग है, अगर हम इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम्स की बात करें तो उसमें आपको Normaxin tablet, सीविस टेबलेट और क्रोमाइड टेबलेट हैं। तो ये तीन चार इसके पॉपुलर ब्रांड्स हैं, बट जो Normaxin tablet है वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। आप इसको Normaxin tablet के नाम से फ्रीली किसी भी मेडिकल स्टोर से परचेज कर सकते हैं। यह जो Normaxin tablet है, अगर हम इसके मूल कॉम्पोजिशन की बात करें तो वह आपका क्लिडीनियम जो कि 2.5 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में, Chlordiazepoxide जो कि 5 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में, और साथ ही साथ Dicyclomine जो कि 10 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। तो ये तीनों इसकी मूल कॉम्पोजिशन है। तो अब वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और इस Normaxin tablet के बेनिफिट्स की बात करते हैं। तो इसका सबसे पहला प्रयोग आपको आईबीएस के ट्रीटमेंट में किया जाता है। आईबीएस irritable bowel syndrome, मतलब यदि कोई व्यक्ति जिसको irritable bowel syndrome की समस्या हो गई है तो उसके ट्रीटमेंट में जो डॉक्टर है यह Normaxin tablet रिकमेंड करते हैं। यदि कोई व्यक्ति जिसको आईबीएस की समस्या हुई है तो आईबीएस की समस्या होने के बाद व्यक्ति को हमेशा abdominal pain रहता है, एब्डोमिनल में cramps होते हैं बार बार और bloating जैसा फील होता है, और इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में दस्त वगैरह भी बहुत ही ज़्यादा लगता है और constipation भी होता है। और इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में आपको बहुत ही ज़्यादा गैस्ट्रिक की समस्या देखी जाती है। तो इन कंडीशंस को कंट्रोल करने के लिए, ठीक करने के लिए जो डॉक्टर है यह Normaxin tablet आपको रिकमेंड करते हैं, क्योंकि यह जो Normaxin tablet है यह मसल्स के स्पाज्म को कंट्रोल करता है, जिस वजह से व्यक्ति को दर्द फील नहीं होता या फिर स्टमक क्रैम्प वगैरह की समस्या नहीं होती है। और यह जो टैबलेट है नॉर्माक्सिन, यह इजीली गैस को पास आउट करने में भी बहुत हद तक मददगार साबित होता है, इसलिए इस टैबलेट के बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलते हैं। वैसे यह तो Normaxin tablet बहुत अच्छी टैबलेट है, बट इसके अलावा यह बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स भी रखती है। अगर हम इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो उसमें व्यक्ति को नोजिया, वोमिटिंग जैसी समस्या हो सकती है, और साथ ही साथ व्यक्ति को डिजीनेस, ड्राउजीनेस मतलब गला वगैरह सूख सकता है। व्यक्ति को कई बार देखने में समस्या होती है, मतलब ब्लर विजन जैसी समस्या हो सकती है, और कुछ व्यक्तियों में आपको constipation और कन्फ्यूजन और कई बार यूरिनेशन में मतलब यूरिनेट करने में भी डिफ़िकल्टी फील हो सकता है। तो ये इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स है, बट ऐसा अगर कोई सीवियर स्टेज में आपको देखने को मिले तो आप इस दवा को प्रयोग में लेना बंद करें और एक बार आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि इसको कैसे प्रयोग में लेना है और क्या डोज होती है और कितने लंबे समय तक लेना है। तो इस Normaxin tablet को आप हमेशा खाली पेट में ही इस्तेमाल में लें ताकि आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिले। और इसके अलावा यह जो Normaxin tablet है दिन में एक बार दिया जाता है पेशेंट को, तो पेशेंट को बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। और इसलिए आप इसे वन वीक या टू वीक्स तक लेते हैं तो जो आपकी आईबीएस की समस्या है वह बहुत ही हद तक कंट्रोल हो जाएगी।
और इसके अलावा अगर हम वीडियो के लास्ट में सेफ्टी एडवाइसेज और प्रिकॉशंस की बात करें तो उसमें मैं यही बताऊंगा कि आप प्रेगनेंसी के लिए सेफ नहीं माना जाता है, तो आप इजीली इसको अवॉइड करें और साथ साथ बच्चों के लिए आप इसे अवॉइड करें। तो I hope दोस्तों मैंने आपको अच्छी जानकारी दिया हो इस normaxin tablet के बारे में। तो मिलता हूँ अब आपसे अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।